तो Kingdom of daldar के लास्ट वीडियो में आपने देखा मैजिशियन जॉर्ज के कहने पर हम गए एक डंजन में जहां पर हमारा सामना हुआ गोरगोन से। एंड इस डंजन में हमें मिलने वाली थी एक पावरफुल बो जिससे हम एक ड्रैगन को मार सकते हैं जिसने हमारे विलेज के ऊपर अटैक किया। तो काफी ज्यादा खतरनाक फाइट हुई हमारी गोरगोन के साथ एंड फाइनली जो है हमने इसे खत्म कर दिया। एंड उसके बाद हमें एक बो मिली जिसका नाम था गार्डियन बो। एंड ये बो ना बहुत ज्यादा जो है पावरफुल थी। इस बो को लेकर गए हम एंड उसके बाद हमारी फाइट हुई ड्रैगन के साथ। एंड इस ड्रैगन को हमने काफी ज्यादा जो है आसानी से मार दिया। भाई ये बो बहुत ज्यादा पावरफुल थी एंड हमारे विलेज को हमने इस ड्रैगन के आतंक से आजाद कर दिया। तो आज के वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, आज हम जाने वाले हैं इस Kingdom of daldar के वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने के लिए। एंड आज हमारा सामना होने वाला है बहुत खतरनाक monsters एंड या हमें बहुत सारी अजीब अजीब चीजें मिलने वाली है। बहुत जबरदस्त आज का एपिसोड होने वाला है। तो यार वीडियो पूरी जरूर से देखना एंड पसंद आए तो लाइक जरूर से करना। एंड इस बार वीडियो थोड़ी सी डिले हो गई है तो उसके लिए थोड़ा सा सॉरी, क्योंकि यार थोड़ा सा बिजी चल रहा हूँ मैं, तो एक दो वीडियोस थोड़ी सी लेट आएंगे, उसके बाद हम फिर से रेगुलर हो जाएंगे। सो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, पसंद आए तो लाइक जरूर से करना। हे व्हाट्सअप गेमर्स, क्या हाल चाल एंड स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Kingdom of daldar में। तो लास्ट वीडियो में ड्रैगन को मार के हम बन चुके हैं ड्रैगन स्लेयर एंड हमारे पास आर्मर तो वही वाला है जो फर्स्ट वीडियो में हमें मिला था। एंड भाई इस ड्रैगन ने बहुत ज्यादा जो है तबाही मचा दी थी हमारे विलेज में। एंड यहाँ पर ना मौसम भाई बहुत ज्यादा जो है खराब हो चुका है एंड अपना कासल यार कितना ज्यादा जो है प्यारा लग रहा है। बट ड्रैगन को हमने मार दिया, काफी अच्छा किया। कुछ विलेजर्स जो है बच गए हैं, बाकी ना वो सारे विलेजर्स को खत्म कर देता है। एक दो विलेजर्स छुप गए थे जिसकी वजह से वो बच गए। एंड यहाँ पर ना भाई सारे घर एंड सब कुछ बर्बाद कर दिया यार उसने। सारी जगह पे स्पाइक्स ही स्पाइक्स हो गए हैं भाई, मतलब चल भी नहीं सकते यार, डैमेज मिलता है इनके ऊपर। एंड मौसम बहुत ज्यादा खराब हो रहा है यार। एंड एक विलेजर तो मुझे यहाँ पर सामने की तरफ ही दिख रहा है। आ, एक दो विलेजर्स और थे, सो एक तो यहाँ पर बच चुका है एंड एक वो घूम रहा है भाई। दो तो यहाँ पर है, एक दो और कहीं छुपे होंगे तो धीरे धीरे आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। एंड विलेज को हमने बचा लिया, ये काफ़ी अच्छी बात है। अभी मैं क्या करने वाला हूँ, हाँ, मौसम काफ़ी ख़राब हो रहा है, मुझे लग रहा है कि यहाँ पर आ, बिजलियाँ गिरने वाली है भाई, थंडर का मौसम हो रहा है। तो चलते हैं एक बार जल्दी से एंड सो जाते हैं। एंड uh, उसके बाद एक काम करेंगे, आज हम जाएंगे एक्सप्लोर करने के लिए इस वर्ल्ड को, Kingdom of daldar के पूरे वर्ल्ड को, क्योंकि ये वर्ल्ड ना बहुत ज़्यादा जो है मिस्टीरियस है। एंड ये देखो भाई मौसम बहुत ख़राब है एंड क्रीपर नहीं भाई हट जा। ओह भाई क्रीपर स्केलेटन सारे स्पॉन होने लग गए हैं। तो एक काम करते हैं, जल्दी से कासल के अंदर चलते हैं एंड एक बार तो सो जाते हैं। एंड उसके अलावा ना मैं ये वर्ल्ड ना एक्सप्लोर करने वाला हूँ थोड़ा सा, ताकि हमें ना कुछ मैजिकल चीज़ें मिल सके जिससे हम थोड़ा बहुत और पावरफुल हो जाएं। ओके, तो टाइम आ चुका है एडवेंचर पर जाने का एंड मैं जा रहा हूँ जहां पर गोरगोन हमें मिला था ना, वो डंजन मिला था, उस साइड पे हम जाएंगे, थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे एंड let's see कि हमें कुछ कुछ तो यार नया मिलेगा यहाँ पर। हो सकता है यहाँ पर कोई नए स्ट्रक्चर्स हो, विलेजेस हो, जहाँ पर हमें कुछ ढंग की चीज़ें मिल जाए, कुछ मैजिकल आइटम्स मिल जाए जो आगे हमारे काम आने वाले हैं। क्योंकि ड्रैगन हमने एक तो मार दिया है, लेकिन इस वर्ल्ड में इतने सारे ड्रैगन है ना, आठ दस टाइप के ड्रैगन्स हैं एंड सारे बहुत ज़्यादा जो है पावरफुल है। तो थोड़ा सा यहाँ पर एक्सप्लोर करते हैं एंड let's see कि हमें क्या क्या मिल सकता है यहाँ पर। ओके, अभी ना मैं थोड़ा सा दूर आ चुका हूँ एंड ये जगह ना मुझे थोड़ी सी अजीब सी लग रही है क्योंकि यहाँ का मौसम ना बहुत ज़्यादा अजीब है यार। हाँ बिल्कुल अलग सा एटमॉस्फेयर लग रहा है यहाँ पर। एंड सामने की तरफ मुझे एक हाँ विलेज तो दिख रहा है, बट ये पूरा ना डिस्ट्रॉय हो चुका है विलेज यार, पूरा अबेंडन टाइप का एकदम से। आ, यहाँ का मौसम देखो यार, आसमान कैसा लग रहा है, एकदम से लाल सा एंड बहुत अजीब लग रहा है यार यहाँ पर। यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ है, चल के देखते हैं, हो सकता है यहाँ पर हमें कोई विलेज एरिया कोई मिल जाए। आ, पानी तो बह रहा है यहाँ पर बट नहीं। हाँ यहाँ पर खेती तो कर रखी है किसी ने, हो सकता है यहाँ पर कोई तो जिंदा हो यार। हाँ पूरा विलेज ना भाई शमशान बना हुआ है भाई, तबाह हो चुका है पूरा विलेज। बट let's see कि यहाँ पर एक एक घर हम देखते हैं, थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं, हो सकता है यहाँ पर हमें कोई मिल जाए। वेट, इस घर के ना डोर नहीं है यार, शायद ऊपर वाले घर के डोर था। एक सेकेंड, हाँ अगर मैं सही हूँ तो ऊपर वाले घर के डोर था यार, कुछ तो अलग है ये घर। हाँ उसके अंदर भी डोर में नहीं है। एंड यहाँ पर भाई सारे ज़ॉम्बीज ही भाई फैले हुए हैं। हाँ यहाँ पे इसकी बात कर रहा था मैं, यहाँ पे एक डोर तो है बट यार ये तो खाली पड़ा हुआ है, कुछ भी नहीं है यहाँ पर। टॉर्चेस तो है बट हाँ वेट, ये साइन बोर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है हेल्प, बट कौन मांग रहा है हेल्प भाई? यहाँ पे तो कोई भी नहीं है हेल्प, बट यहाँ पर नीचे की तरफ साइंस कर रखे हैं। हाँ नीचे की तरफ एरो कर रखे हैं, हो सकता है इसको तोड़ते हैं हम। ओ भाई यहाँ पर तो एक सीक्रेट रास्ता है। हाँ बट मुझे ना थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, क्या पता ये कोई ट्रैप हो। सो शील्ड मैंने रख ली अपने पास, अभी चलते हैं नीचे एंड आराम से। ओके यहाँ पर तो विलेजर्स है यार। हाँ मुझे लगा कोई अटैक ना कर दे हमारे ऊपर, बट भाई ये विलेजर्स यहाँ पर क्यों छुपे हुए हैं? एंड ये भाई गोब्लिन भी है यहाँ पर, एंड ये गोब्लिन ट्रेडर है, तो ट्रेडिंग तो कर रहा है, बट ये सारे यहाँ पर क्यों छुपे हुए हैं भाई? क्या हो गया इनको?
कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पर। एंड ये सब मुझे कुछ कहना चाहते हैं बट यहाँ पर खाना तो बहुत सारा है, लेकिन यार इनकी भाषा मुझे समझ में नहीं आ रही है। सो ये थोड़ा सा इशारा कर रहे हैं मुझे इस चेस्ट की तरफ। एंड यहाँ पर ना बहुत सारे बुक शेल्व्स भी पड़े हुए हैं, बेड भी पड़े हुए हैं। एंड यहाँ पर एक चेस्ट और है जिसकी तरफ मुझे इशारा कर रहे थे। एंड यहाँ पर भाई हाँ, हथियारों का भरमार पड़ा हुआ है, कुछ लेडर्स एंड यहाँ पर एक बुक एंड क्विल पड़ी हुई है, तो शायद से इन्होंने कुछ लिखा होगा इसके ऊपर। सो, इसको पढ़ते हैं, लेट्स सी कि क्या लिखा है। ओके गोब्लिन भी भाई मेरे को कैसे देख रहा है यार। ओके तो जल्दी से पढ़ते हैं बुक एंड देखते हैं कि विलेजर्स हमें क्या कहना चाहते हैं। इतने सालों में पहली बार किसी और को देखकर अच्छा लगा, तुम हमें एक वॉरियर लग रहे हो। हम सब यहाँ कई सालों से छिपे हुए हैं क्योंकि एक टाइम था जब ये विलेज बहुत ही खुशहाल था, सब खुशी से यहाँ रहते थे। लेकिन जैसे जैसे इविल फोर्सेस का इस वर्ल्ड में अधिकार होता गया, इस वर्ल्ड में डार्क वर्ल्ड के मॉन्स्टर्स भी आने लगे और उनमें से ही एक मॉन्स्टर आया हमारे विलेज में जिसका नाम है साइक्लोप्स। ओके साइक्लोप्स भाई ये कौन है? ये बहुत ज़्यादा खूंखार और पावरफुल है। ये साइज में बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और अपनी भूख मिटाने के लिए पहले तो इसने हमारे जानवरों को खाया, फिर ये विलेजर्स को ही खाने लगा। हमने इससे लड़ने की भी कोशिश की पर कोई फायदा नहीं हुआ। हमारे सारे विलेजर्स मारे गए और पूरा गांव शमशान बन गया। हम आठ दस विलेजर्स यहाँ छुपकर रहने लगे जिससे वो मॉन्स्टर हम तक नहीं पहुंच पाए। लेकिन आखिर कब तक? खाने की तलाश में हमें बाहर निकलना ही पड़ता है इस शेल्टर से। ओके सही बात है यार, खाना और बाकी ज़रूरत की चीज़ें तो इनको चाहिए ही होती है। और यहीं पर उस साइक्लोप्स को मौका मिल जाता है हमें खाने का। अब हम बस तीन चार विलेजर्स ही बचे हैं। तुम हमें एक वॉरियर लगते हो, तो क्या तुम हमारी मदद करोगे? तुम्हारा बहुत एहसान होगा। ऑलराइट गाइस, तो ये विलेज ना काफ़ी ज़्यादा जो है मुसीबतों में, सारे विलेजर्स मर चुके हैं, सिर्फ तीन चार विलेजर्स बचे हुए हैं जो कि यहाँ पर शेल्टर में छुपे हुए हैं। एंड ये भाई मुझे कैसे देख रहे हैं यार। एंड यहाँ पर एक गोब्लिन भी है जो कि बहुत ज़्यादा प्यारा है एंड इनको ना मेरी मदद की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पर ना लेडर ओके चेस्ट के अंदर पड़े हुए हैं। सो यहाँ पे लगाते हैं लेडर एंड चलते हैं बाहर एंड देखते हैं कि साइक्लोप्स हमें कहाँ पर मिल सकता है। एंड हम ना इन सभी विलेजर्स की ज़रूर से जो है मदद करेंगे एंड इनको फ्री करेंगे साइक्लोप्स के आतंक से, ताकि ना ये फ्री होके रह सके। एंड ये ना हमारी ही प्रजा है, इनको नहीं पता कि यार मैं प्रिंस हूँ, यहाँ का राजकुमार हूँ एंड आने वाला जो है राजा हूँ। बट बाहर ना बहुत ज़्यादा जो है बारिश हो रही है, मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है एंड यहाँ पर मॉब्स भी स्पॉन होने लग गए हैं। सो हम फ्यूचर राजा तो है ही। एंड यहाँ पर भाई मुझे एक अजीब सा स्ट्रक्चर दिख रहा है एंड वो पेड़ भी किसी मॉन्स्टर जैसा ही लग रहा है यार। हाँ मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, मुझे लग रहा है यहाँ पर काफ़ी खतरनाक जो है फाइट होने वाली है, बट हमें थोड़ा सा ना संभल के रहना पड़ेगा। तो पहले तो स्केलेटन गया यहाँ पर।
एंड यहाँ पर एक क्रीपर दिख रहा है, पहले तो इसको खत्म करते हैं। चलो ये भी गया। आ, भाई ज़ॉम्बीज एंड स्पॉन होते ही जा रहे हैं, बट हमारा फोकस ना वो मॉन्स्टर होना चाहिए, क्योंकि भाई हमारी प्रजा की रक्षा हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा। आगे जाकर हमें राजा बनना ही है। इविल फोर्सेस को हराने के बाद हम यहाँ के राजा बनेंगे, तो इन सभी का ध्यान हमें रखना पड़ेगा। तो अभी से हम ये काम चालू कर देते हैं। एंड यस, हम सही थे भाई, साइक्लोप्स यहीं पर है, लेकिन यहाँ पर एक नहीं दो दो साइक्लोप्स है यार। पर यार विलेजर्स ने तो हमें कुछ भी नहीं बताया कि यहाँ पर एक से ज्यादा मॉन्स्टर है, बट चलो कोई नहीं, अब आ ही गए हैं यहाँ पर तो इनसे पंगा लेना बनता है। एंड इनको हम जरूर से मारेंगे क्योंकि हम अच्छे खासे ना पावरफुल है। बस हमें एक चीज का ध्यान रखना है, इनके ना पकड़ में नहीं आना है हमें। तो ऊपर की साइड पे एक है, बट इतना दूर से हम इसको नहीं मार पा रहे हैं, तो हमें ना थोड़ा सा यहाँ पे पास जाना पड़ेगा। एंड यहाँ पर अंदर के साइड पे दो दो मॉन्स्टर और है भाई, यहाँ पे तीन तीन है यार। हाँ विलेजर्स को भी नहीं पता होगा कि यहाँ पर इतने सारे भाई। एक ये स्केलेटन गया ये, आ, पहले मुझे लग रहा है बाहर वाले को खत्म करते हैं एंड उसके बाद ना इन तीनों को हमें मारना तो पड़ेगा। विलेज को यहाँ पर मॉन्स्टर फ्री करना है, तो पल जल्दी से भागो, पहले तो इसकी पकड़ में नहीं आना है। अगर इसकी पकड़ में आ गए ना तो कितने भी ज्यादा पावरफुल होंगे मर जाएंगे हम। जल्दी से कूदना पड़ेगा पानी के अंदर हमें। आ, दूर तो निकल चुके हैं। ओके, पानी के अंदर ये नहीं आएगा, तो ये ना थोड़ा सा हमारे लिए फायदेमंद है अगर ये हमारे पीछे पड़ते हैं। एंड ये देखो भाई कैसे खा रहा है यार, उसके हाथ में आते ही खा गया वो मॉब्स को भाई। इसके अगर हम इसके पास चले जाते ना एंड इसके पकड़ में आ जाएंगे ना तो दिक्कत हो जाएगी। तो हमें ना थोड़ा सा दूर रह के इसको बो के साथ ही मारना पड़ेगा। हाँ भाई हमें देख तो ओ पड़ी इसके, काफी सही। हाँ इसी तरह से मार सकते हैं हम इसको। चलो यार एक तो गया एंड हमें एक एडवांसमेंट भी मिल गई है, माय नेम इज नोबडी. हाँ शायद से इन्होंने ना एक आई ऑफ साइक्लोप्स भी होती है वो ड्रॉप की होगी, बट नहीं यहाँ पे तो नहीं दिख रही है। चलो कोई नहीं, दो मॉन्स्टर और है उनको मारने पे हमें मिल सकती है, बट एक एक करके ही मारना पड़ेगा हमें। एक काम करते भाई, स्पाइडर कहाँ आ रहा है बीच बीच में? हाँ पड़ी इसके काफी सही एंड इसने हमें देख लिया है। आजा बेटा बाहर आजा, हमारी बो ना काफी ज्यादा पावरफुल है एंड गया ये। ओके तो लास्ट साइक्लोप्स बचा हुआ है एंड यार इसकी आंख पे नहीं मार पा रहा हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि इसकी आंख पे मारता हूँ बट नहीं हो ही नहीं रहा है ये। सो ओ नहीं, बहुत ज्यादा पास आ गया, जल्दी से पानी में कूदना पड़ेगा मुझे। हाँ बच गए यार, इसके हाथ में आ जाते तो भाई एक बार में हमारे दो टुकड़े कर देता एंड हमारा गेम जो है यहीं पे खत्म हो जाता। वेट ये कौन है? ओ भाई ये तो ट्राइडेंट वाला भाई ड्राउंड है, तो इसको एक काम करते हैं, पहले इसको मारना पड़ेगा भाई। काफी ज्यादा स्पीड से ड्राउंड मार रहा है यार ट्राइडेंट। ओके इसके पास तो मैं आ चुका हूँ एंड गया ये। चलो काफी परेशान किया यार इसने, मतलब आधी हेल्थ खा गया मेरी एंड अभी भी मुझे डैमेज कहां से मिल रहा है? आ, ओके एक और ज़ॉम्बी है यहाँ पर भाई। मुझे लगा यार कौन मार रहा है मुझे एंड भाई तू रुक जा, एक तो पड़ी इसके एंड चल निकल यहाँ से। एंड इसने गोल्ड ड्रॉप किया है। एंड मॉर्निंग हो गई यार, बार मॉर्निंग तो मॉर्निंग ही थी बट बारिश बंद हो चुकी है। एंड साइक्लोप्स कहाँ गया? शायद से वो सारे मॉब्स को खाने में लगा हुआ है, बट उसको नहीं पता है कि उसका खुद का शिकार होने वाला है। जल्दी से चलते हैं आगे। एंड भाई इधर आजा, थोड़ा सा पास में चलते हैं ताकि ये हमें देखे। अब आजा बेटा आजा, तेरे को निपटाता हूं मैं। पड़ी इसके एक एंड गया। वो तीनों साइक्लोप्स को हमने मार दिया है। एंड इसने भी आई ड्रॉप नहीं की क्या? ओके सेकंड वाले ने की थी आई ड्रॉप। एंड यहाँ पर भाई कितने ज्यादा ज़ॉम्बीज हैं, एक एक करके सबको निपटाते हैं। वो बहुत ज्यादा पावरफुल है यार ये। एंड ये तो आपस में लड़ने लगे थे यार, आपस में मत लड़ो यार। चलो सारे मर गए। एंड यहाँ पर थोड़ी बहुत चेस्ट है, उनको हम देख लेते हैं। एंड इसने ना बहुत सारी भेड़ों को जमा करके रखा हुआ है ताकि ना ये इनको खाता होगा साइक्लोप्स, क्योंकि यार विलेजर्स तो सारे मर चुके हैं। एंड यहाँ पर ज़्यादा तो मुझे कुछ दिख नहीं रहा है, तो एक काम करते हैं यहाँ पे लूट लेते हैं थोड़ा बहुत खाने के आइटम्स यही मिलने वाले हैं। एंड चलते हैं वापस जो है विलेजर्स के पास एंड बताते हैं उनको कि वो फ्री हो चुके हैं इस वर्ल्ड में monsters के आतंक से, साइक्लोप्स के आतंक से। एंड वो ना अब यहाँ पर आराम से रह सकते हैं जब तक कि कोई नया मॉन्स्टर ना आ जाए, क्योंकि इस वर्ल्ड में भाई कोई भरोसा नहीं कब मॉन्स्टर आ जाए। एंड यहाँ पर ना शिप्स को भाई फ्री कर देते हैं। हाँ, अब तुम आज़ाद हो, आराम से घूमो। क्रीपर नहीं फट गया भाई, इसको पता नहीं यार क्या ही दिक्कत है। चलो ये तो हो गया काम, अभी जल्दी से चलते हैं यहाँ से एंड बताते हैं विलेजर्स को कि उनका काम हो गया है। विलेजर्स ना बहुत ज्यादा खुश होने वाले हैं एंड हम वापस आ चुके हैं। एंड शायद से इनको पता भी चल चुका है, बहुत ज्यादा ये खुश लग रहे हैं। एंड इनको देखो यार भाई, अब ये आराम से यहाँ पर जी सकते हैं। एंड गोब्लिन को देखो यार कितना ज्यादा खुश है ये। सो, अभी ना हमें वापस से बुक पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि भाई ये क्या बोलते हैं समझ में नहीं आता, बट ये क्या लिखते हैं वो समझ में आ जाता है। तो thanks, तुमने वो कर दिखाया जो आज तक कोई नहीं कर पाया, और तुमने ये सब किया बिना किसी लालच के। हम तुम्हें कुछ भी नहीं दे सकते थे, फिर भी तुमने बिना किसी स्वार्थ के अपनी जान को खतरे में डाला और हमारी मदद की। तुम्हारा धन्यवाद। लेकिन अब भी ये पूरा वर्ल्ड मॉन्स्टर फ्री नहीं हुआ है, तो हमें छुप कर ही रहना होगा। लेकिन अब हम खाना और ज़रूरी सामान इकट्ठा करने बाहर जा सकते हैं, और हमारे साथी विलेजर्स को मारने वाले monsters को भी उनके किए की सज़ा मिल गई। सही में यार ये बात तो सही है, अब ये जा तो सकते हैं बट बाहर ना अभी भी मॉन्स्टर फ्री नहीं हुआ है वर्ल्ड, तो कोई भी मॉन्स्टर इनके ऊपर अटैक कर सकता है, तो इनको ना ध्यान रखना पड़ेगा। आज जो तुमने हमारे लिए किया है उसके बदले में अगर हम तुम्हें कुछ भी दें वो भी कम है, लेकिन फिर भी हम तुम्हें एक आर्मर देना चाहते हैं जो हमारे कबीले का इतिहास है, और ये आर्मर एक चैंपियन का आर्मर है, और तुम हो champion of kingdom of daldar.
सो यार इन्होंने तो हमें जो है champion of kingdom of daldar की जो है उपाधि दे दी है। एंड या फीलिंग गुड भाई, चैंपियन तो बन चुके हैं हम, अब हमें जो है किंग तक का सफर तय करना है। बट वो बात की बात है, अभी तो ना ये हमें जो है एक आर्मर की बात कर रहे हैं, आर्मर देने की, बट वो आर्मर है कहाँ आखिरकार? आ, ये क्या बोल रहे हैं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। बट ये आर्मर ना यहीं पे कहीं है, सो मे बी ये कोई इशारा कर दे ताकि हमें पता चल जाए कि वो आर्मर है कहाँ। ओके, तो ये बात कर रहे हैं कि यार ये बुक शेल्फ के पास में कहीं पड़ा होना चाहिए। हाँ इन्होंने इशारा तो किया है मुझे, वेट कहाँ पे है वैसे एग्जैक्टली? हाँ ये सब बोल रहे, ओके ये विलेजेस बता रहे हैं कि हमें यहाँ से जो है बुक शेल्फ तोड़नी पड़ेगी। सो यहाँ से तोड़ते हैं बुक शेल्फ एंड अंदर ही आर्मर पड़ा हुआ है। तो ये ना एक चैंपियन का आर्मर होने वाला है। देखते हैं कितना ज्यादा जो है पावरफुल है, दिखने में तो काफी जबरदस्त लग रहा है। एंड हमारी शील्ड के साथ कलर भी इसका मैच हो रहा है। एंड शायद से एक दो विलेजर्स ने भाई ये आर्मर पहले नहीं देखा है, भाई ये अंदर घुसे जा रहे हैं। सो हेलमेट अपन ने रख लिया है, तो ये एक काम करते हैं भाई, हट जाओ यार, मेरे को लेने तो दो तुम्हारा गिफ्ट। भाई ये तो मान ही नहीं रहे हैं यार, इनको भी मजा आ रहा है। एंड ये चैंपियन के आर्मर है पूरा। सो लेगीज और बची हुई, लेगी तो ले लिए मैंने, बूट्स और बचे हुए हैं, तो जल्दी से बूट्स लेते हैं भाई। हट तो जाए यार, थोड़ी सी तो जगह दे दे। हाँ गोब्लिन एक और कहाँ से आ गया? दो दो गोब्लिन हो गए, शायद बाहर गया होगा कुछ लेने के लिए सामान। सो यहाँ पर आर्मर तो हमारे पास पूरा आ चुका है। हेलमेट एंड चेस्ट प्लेट तो यार बहुत ज्यादा पावरफुल लग रही है। एंड लेगीज एंड बूट्स जो है ड्रैगन स्केल के बने हुए हैं, तो वो भी काफी पावरफुल है। तो जल्दी से इस आर्मर को पहनते हैं। एंड भाई बहुत ज्यादा जबरदस्त लग रहा है। एंड भाई ये देखो कितना ज्यादा जो है जबरदस्त आर्मर है। तो यार नोबडी से जो है champion of kingdom of daldar का सफर हमने तय कर लिया है, लेकिन अब हमें जो है इस वर्ल्ड का किंग बनना है। लेकिन उसके लिए हमें टकराना होगा इस वर्ल्ड के बहुत ज्यादा जो है खतरनाक मॉन्स्टर से, ड्रैगन से एंड सबसे मुश्किल इविल फोर्सेस से। तो ये जर्नी ना काफी ज्यादा जो है एपिक होने वाली है एंड इस जर्नी में काफी ज्यादा जो है मजा आने वाला है। तो अभी तो ये आर्मर मैं इनके लिए रख लेता हूँ यहाँ पर। एंड इस विलेज को, इन सभी विलेजर्स को जो है हमने फ्री कर दिया है एक बार तो साइक्लोप्स से, एंड बाकी हमें ये वर्ल्ड अभी बहुत ज़्यादा जो है एक्सप्लोर करना है। काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है इस सीरीज़ के अंदर। एंड अब नेक्स्ट एपिसोड के अंदर हम थोड़ा बहुत और पावरफुल बनने का ट्राई करेंगे, थोड़ा सा वर्ल्ड को एक्सप्लोर करेंगे। एंड या हमें ना एक ड्रैगन आर्मी भी बनानी है, तो देखते हैं हम कब तक जो है ड्रैगन आर्मी बना पाते हैं। सो नाइट होने वाली है, नाइट हम इसी विलेज में बिताते हैं एंड मॉर्निंग होते ही यहाँ से हम निकल जाएंगे। तो वीडियो करते हैं आज की यहीं पर एंड। आई होप कि आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। थोड़ी सी स्टोरी टाइप की वीडियो थी तो आई होप कि पसंद आई होगी। तो पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब जरूर से करना। तो मैं मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए good bye, thanks for watching.